बताते चलें कि किस तरीके से महिला बोरवेल में गिरी और उसको बाहर निकालने के लिए लगातार rescue Operation मौके पर किया जा रहा है। गंगापुर सिटी की बात कर रहे हैं, यहाँ पर एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीमें लगातार rescue Operation चला रही हैं। और अपडेट आपको मैं बता दूँ कि एलएनटी मशीन से बोरवेल की खुदाई यहाँ पर की जा रही है। बामनवास तहसील के रामनगर डोसी गाँव में यह हादसा पेश आया और महिला की तस्वीर मैं आपके सामने रख रही हूँ। यही महिला है जो कि बोरवेल में गिरी है। नब्बे फीट का ये बोरवेल बताया जा रहा है, जिससे निकालने का प्रयास लगातार एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें कर रही हैं। अजय इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, लगातार इस खबर पर नजर बनाए हुए हैं और अजय से सबसे पहले जान लेते हैं इस हादसे से जुड़ा हुआ अपडेट कहां तक पहुंचा rescue Operation. अजय,
देखिए, अभी ज़्यादा प्रोग्रेस इसमें हुई नहीं है। सुबह चार बजे तक एनडीआरएफ की टीम ने जो उनकी टेक्निक है, तकनीक है, उसका इस्तेमाल किया है और जे सेफ के और एल सेफ के जो हैं हुक बना करके और नीचे डाले गए थे, क्योंकि तिरानवे फीट के समथिंग उसकी गहराई है। हाँ, इतना जरूर हुआ है कि उस महिला के जो कपड़े हैं वो जरूर उस हुक में फंस करके और बाहर आए हैं। फिर प्लान बी पर, क्योंकि एनडीआरएफ ने हाथ खड़े कर दिए कि उनकी जो तकनीक है वो उस लेवल पर तो काम उन्होंने जितना बेस्ट कर सकते थे उतना करने का प्रयास किया, लेकिन उसमें सफलता नहीं मिली है। अब प्लान बी पर यह काम किया जा रहा है कि एलएनटी मंगवाई जा चुकी है और फिर अमूमन इन rescue ऑपरेशंस में हम जो देखते हैं कि खुदाई ही एक मात्र विकल्प बचता है कि आप उस गहराई तक जा करके, और जिस तरह एक लिफ्ट परियोजना होती है सीढ़ी नुमा, उसकी जो खुदाई है उस पर अब कहीं ना कहीं प्लान पर काम किया जा रहा है। प्रशासनिक अधिकारी यहाँ मौजूद है, एनडीआरएफ की टीम भी यहाँ पर मौजूद है, एडीएम जो है अतिरिक्त जिला कलेक्टर गंगापुर सिटी हरिराम जी वो यहाँ मौजूद हैं, पुलिस जाब्ता यहाँ पर मौजूद है। आ, कुल मिलाकर के अब प्लान बी पर ही आ, काम करने का प्रयास जो है वो किया जा रहा है। हाँ, एक जरूर छोटी सी एक उम्मीद जगी है कि यहाँ पास में एक व्यक्ति हैं जिनका ये ऑफर आया है कि उन्होंने ये कहा है कि सर मैं किसी जुगाड़ या जो उनका अपना एक तरीका है उस तरीके से मैं इसे निकाल सकता हूं, तो प्रशासन ने कहीं ना कहीं उसको लेकर के भी जो है जाहिर की है अपनी भावना की चलिए ठीक है, एक प्रयास आप भी आप अपना करके देखें। तो देखते हैं अगर इजीली निकाला जाए, क्योंकि आप और हम इस बात को अच्छे से जानते हैं कि जब खुदाई वाला मामला चलेगा ना तो फिर ये प्रक्रिया लंबी चलेगी।
बिल्कुल उम्मीद हम यही कर रहे हैं कि जल्द से जल्द मोना को बाहर निकाला जाए, क्योंकि rescue Operation लगातार जारी। शुक्रिया आपका अजय तमाम जानकारी इस खबर पर देने के लिए।